तो दूसरा जो आपका सेक्शन है, ये डील करता है कार्वे कमेटी के साथ में। तो बस आपने क्या याद रखना है कि ये जो कमेटी था, इसका सीधा संबंध किसके साथ में है? स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ के साथ में है, village and small scale industries. तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कार्वे कमेटी 1955 की जो एस्टेब्लिश करी गई थी, इसका पर्पस क्या था, इसका टास्क क्या था, तो इसका टास्क था विलेज एंड स्मॉल इंडस्ट्री जो है उसकी क्या फिजिबिलिटी हो सकती है, ठीक है, इसका क्या रोल हो सकता है इंडियन डेवलपमेंट में, इसको स्टडी करने का जो टास्क था ये कार्वे कमेटी के पास था, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। अब जब हम बात करते हैं किसी भी इंडस्ट्री की, तो ये मान लीजिए कोई इंडस्ट्री है, वो स्मॉल स्केल है या फिर लार्ज स्केल है, मीडियम है, माइक्रो है, किस तरीके का कैसे डिसाइड किया जाएगा? ये डिसाइड दो तरीके से किया जाता है। एक तरीका आपका हो सकता है टर्नओवर, दूसरा आपका हो सकता है इन्वेस्टमेंट लिमिट। तो उसमें ये डिसाइड किया गया था इन्वेस्टमेंट लिमिट को लेके। तो उसमें डिसाइड किया गया था कि अगर किसी इंडस्ट्री में पाँच लाख रुपए लगा है कम से कम, तो उसको हम स्मॉल इंडस्ट्रीज कहेंगे, ठीक है। और आज के टाइम में आपने एक काम करना है कि एमएसएमई जो है, ठीक है, इसका आपने क्राइटेरिया देखना है, टर्नओवर भी देखना है, इन्वेस्टमेंट भी देखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर के साथ में इसको रिलेट करके आपने देखना है। अब यहाँ पे बात की गई है इसके इंपॉर्टेंस की। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है इसका इंपॉर्टेंस क्या है, देखिए ये लेबर इंटेंसिव होते हैं। लेबर इंटेंसिव का मतलब क्या है कि मशीनों का इस्तेमाल यहाँ पे कम होगा, मशीनों का इस्तेमाल कम हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा कि लोगों को ज़्यादा रोजगार मिलेगा, ठीक है। तो आपने याद रखना है जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है इसका बहुत रेलेवेंस है, क्योंकि ये काफ़ी एम्प्लॉयमेंट जो है ये जनरेट करते हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है, अब ये कम्पीट तो कर नहीं पाएगी बड़ी कंपनीज के साथ में, तो इसको ध्यान में रखते हुए government of India time to time through their industrial policy ये क्या करते हैं कि रिजर्व कर देते हैं। कुछ ऐसे इंडस्ट्रियल सेक्टर हैं जो कि रिजर्व करके रखते हैं सिर्फ स्मॉल जो इंडस्ट्रीज है उनके लिए। तो इस तरीके से इनको प्रोटेक्शन देने की भी बात की जाती है। अब हम लास्ट जो सेक्शन है वो देखते हैं कि ट्रेड पॉलिसी क्या थी। तो हमने एग्रीकल्चर देख लिया, इंडस्ट्री देख लिया, ठीक है। अब हम लास्ट में देखते हैं कि हमारी जो ट्रेड पॉलिसी थी वो कैसी थी। तो ट्रेड पॉलिसी का जो सबसे पहला पॉइंट या फिर मेन फीचर जो आप कह सकते हो कि हम बहुत आइसोलेटेड थे, ठीक है। हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को प्रमोट कर रहे थे। तो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का क्या मतलब हुआ, इसको समझने से पहले एक पॉइंट आपने याद रखना है कि ये स्टेटमेंट आपसे डायरेक्ट पेपर में पूछा जा सकता है। अगर मान लीजिए ऐसा लिखा हुआ कि industrial policy that we adopted was closely related to trade policy, ये स्टेटमेंट हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, आपने याद रखना है। अब देखिए पहले सात जो हमारे प्लान थे वो कहीं ना कहीं बात करते थे inward looking kind of approach की, मतलब कि हम बहुत ज़्यादा इंट्रोवर्ट थे, हम आउटवर्ड जो थिंकिंग थी वो लेकर हम नहीं चल रहे थे। और इसको अगर हम दूसरे शब्दों में कहें तो हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को प्रमोट कर रहे थे। अब देखिए सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं कि ये इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन होता क्या है। इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन का मतलब होता है कि कोई चीज़ आपने दूसरी कंट्री से इंपोर्ट नहीं करना है, ठीक है, उसके जैसे ही चीज़ आपने अपने देश में बना देना है। इसको क्या कहते हैं, इसको इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन कहते हैं। क्यों आपने ऐसा करना है? ताकि जो लोकल कंपनी जो है उसको हम प्रमोट कर सके, ठीक है, ज़्यादा जो डिपेंडेंस जो है हमारी दूसरी कंट्रीज में ना हो सके, हम डेट ट्रैप में जो है वो ना फंस सके, ठीक है, ये इसके कारण होते हैं।
और दूसरा यहाँ पे कारण सबसे बड़ा क्या था कि क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस रहा था पास्ट में कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो भी कंपनी के रूप में ही आई थी यहाँ पे ट्रेड करने। हालाँकि यहाँ पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन जो सेंस है वो लगभग सेम ही है, ठीक है। तो एक डर भी था, तो इसलिए जो लोकल कंपनी थी जस्ट हम उनको ही प्रमोट करना चाहते थे। जो फॉरेन कंपनी थी उससे क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस इतना अच्छा नहीं था, तो इसलिए ये भी डर था, इसलिए हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को प्रमोट कर रहे थे। अब इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को देखिए प्रमोट करने के लिए दो यहाँ पे तरीके हो सकते हैं। एक तो ये है कि उनके चीज़ों पे टैक्स लगाना शुरू कर दो बहुत लार्ज नंबर में, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, इसको टैरिफ कहते हैं। तो टैरिफ लगाओगे तो क्या होगा कि प्राइसेस जो है चीज़ों के बढ़ जाएँगे। तो कोई भी कंट्री महँगे दाम पे कोई चीज़ क्यों खरीदेगी, पहली बात। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को प्रमोट करने के लिए क्या होता है, कोटा लगा दो। मतलब कि किसी मतलब कंट्री से अपनी कितनी क्वांटिटी इंपोर्ट करनी है वो कोटा ही फिक्स कर दो, लिमिट ही फिक्स कर दो कि इतना ही करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। तो ये दोनों तरीके से जो है आप इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को प्रमोट कर सकते हो। अब हम लास्ट में देखते हैं कि वाई, मतलब कि ये इस तरीके की जो पॉलिसी हम लेके आए थे प्रोटेक्शनिज्म की, इसकी ज़रूरत ही क्यों पड़ी। देखिए इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी। अब इंडिया नया नया आज़ाद हुआ था, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हमारा कोई खास जो था प्रोग्रेस अभी हुआ नहीं था, ठीक है। तो हमारे जो इंडस्ट्रीज जो थे वो बहुत नए थे, दे वर वेरी इन्फेंट, ठीक है। तो इसलिए क्योंकि हमारा इंडस्ट्रियल सेक्टर जो था बड़े नेसेंट स्टेज पे था, तो हमारे जो कंपनीज, जो हमारी कंपनीज है इंडिया की, उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए हमें ये पॉलिसी लेके आनी पड़ी। और दूसरा बात ये है कि ये कहाँ कम्पीट कर पाते, कहाँ कम्पीट कर पाते वो बड़ी बड़ी कंपनीज के साथ में। तो इन the mean time अगर इसको प्रोटेक्शन आप इनिशियल डेज में दे रहे हो, इनको अगर ग्रो करने का मौका मिल रहा है, तो इन the mean time ये क्या करेंगे कि ये सीख लेंगे, they will learn how to compete with big countries, ठीक है, बिग डेवलप कंट्रीज की जो इंडस्ट्रीज है उनके साथ में, ठीक है। तो ये दे, दो जो थे ये मुख्य पॉइंट थे। अब हम देखते हैं कि इसका इंपैक्ट क्या था। जो ये आप ट्रेड पॉलिसी लेके आए थे, प्रोटेक्शनिज्म काइंड ऑफ जो पॉलिसी थी, इसका इम्पैक्ट जो था क्या आपको देखने को मिला था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट पे। तो पॉजिटिव डेवलपमेंट था, क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट 11.8 परसेंट था उन्नीस सौ पचासी इक्यावन में, और ये 24.6 परसेंट हो जाता है नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी वन में। अब जो हमने पहला चैप्टर देखा था, हमने देखा था कि जो हमारा इंडस्ट्रियल सेटअप था वो जस्ट लिमिटेड था किस पे, कॉटन इंडस्ट्री और जूट इंडस्ट्री पे। लेकिन अब क्या था, अब ये पॉलिसीज लेके आने के चलते जो इंडियन इंडस्ट्रियल सेक्टर जो था, ठीक है, आप देखते हो कि ये बहुत डाइवर्सिफाई हो चुका था, ठीक है। अब हम देखते हैं लास्ट में इसको क्या क्रिटिसाइज किया जा सकता है कि जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो हमने अडॉप्ट करी, क्या इसको क्रिटिसाइज किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि पहला यहाँ पे कारण ये है कि जो आप इंडस्ट्रियल पॉलिसी लेके आए, ठीक है, आप इसमें कंफ्यूज थे। क्यों कंफ्यूज थे? क्योंकि आपने ये मतलब कि हंड्रेड परसेंट आप अश्योर ही नहीं थे कि किस इंडस्ट्रियल सेक्टर को आपने रिजर्व रखना है, किस किसको आपने ओपन रखना है प्राइवेट प्लेयर्स के लिए, ये हम डिसाइड ही नहीं कर पाए। मतलब कि हर पॉलिसी में आप कुछ ना कुछ चेंज लेके आ रहे थे, ठीक है। इंडस्ट्रियल पॉलिसी बहुत सारी टाइम टू टाइम आते रही, स्टार्टिंग फ्रॉम 1948, ठीक है। और फिर उसके बाद आप देखते हो कि जो ये पब्लिक सेक्टर जो था ये तो बहुत ही लॉस इनकर कर रहा था बार बार, ठीक है। तो मतलब ये जो आपकी पॉलिसी थी ये कहाँ किस हद तक से सफल रही। तो इस तरीके से आप इसको क्रिटिसाइज कर सकते हो। और जो ये हम सिस्टम लेके आए थे, लाइसेंस सिस्टम जो था, इसका मिस यूज जो था ये बड़ी बड़ी कंपनीज कर रही थी। मतलब कि ये लाइसेंस इसलिए नहीं ले रहे थे कि इन्होंने प्रोडक्शन करना नहीं, कंपनी एस्टेब्लिश करनी है, इसलिए ले रहे थे ताकि दूसरी कंपनी को एंट्री ना करने दें, ठीक है। और फिर अगर हम देखें तो जो फॉरेन कंपटीशन जो था हम करना नहीं चाहते थे, हमें ऐसा लगता था कि इंपोर्ट सब्सटीट्यूट करके हम, हमें इसका बहुत बेनिफिट मिलेगा, लेकिन बाद में हमें रियलाइज हो गया इसका कोई, कोई खास फ़ायदा नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी हमने इसको कंटिन्यू रखा। इस बेसिस पे भी हम इंडस्ट्रियल पॉलिसी को क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। और सबसे बड़ा जो क्रिटिसाइज़ का पॉइंट है वो ये है कि जो कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, उनकी तो बैंड बजी बजी। क्यों? क्योंकि देखिए जब कंपटीशन होगा तो जो बेनिफिट है वो किसका होता है, ये बेनिफिट होता है हमेशा कंज्यूमर को, क्योंकि एक तो प्राइसेस जो है इसके कम होंगे और अच्छी क्वालिटी की चीज़ मिलेगी। अब क्या था कि हम इंपोर्ट सब्सटीट्यूट करते, मतलब कि जो लोकल कंपनी थी जो बनाते थी, ठीक है, वही खरीदना पड़ता, आपकी मजबूरी थी। अब ये तो था मतलब कि प्योर क्रिटिसिज्म। लास्ट में दो पॉइंट हम ये देख सकते हैं कि क्या ये क्रिटिसाइज इस तरीके से करना ठीक है, क्योंकि जब हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर की या फिर मोस्ट स्पेसिफिकली पर्टिकुलरली अगर हम बात करें पब्लिक सेक्टर की, तो पब्लिक सेक्टर का जो काम है ना वो प्रॉफिट कमाना नहीं होता, ठीक है, वो वेलफेयर ओरिएंटेड होता है। तो इसलिए हमें इस तरीके से आकलन नहीं करना चाहिए। दूसरी बात क्या है कि लास्ट में हम अल्टीमेटली जो था इंडस्ट्रियल पॉलिसी 1991 जो है वापस से लेके आ ही गए। तो अगर इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो इतनी ही ख़राब थी तो हम इसको कंटिन्यू कर, क्यों करते? तो अब ये इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो है 1991 की, इसको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। So with this we comes to end of our this lecture. I hope ये लेक्चर आपके लिए बेनिफिशियल रहा होगा। So thank you for watching, keep learning, keep growing. जय हिंद।